नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ IAS Hindi channel के भारतीय अर्थव्यवस्था के Ramesh Singh पुस्तक पर आधारित इस लेक्चर सीरीज में मेरे यानी कि atuljain के साथ। आज हमारा मेरे ख्याल से 22वां लेक्चर है और 21 लेक्चर्स आप लोग मेरे साथ देख चुके हैं, तो मैं ये दावा कर सकता हूं और मेरा ये मेरा ये ऐसा आभास भी है कि आप सभी को अर्थशास्त्र विषय में एक थोड़ा सा आराम, एक थोड़ा सा कंफर्ट महसूस होना शुरू हो गया होगा। आप सभी को ऐसा लगने लगा होगा कि ये विषय जो है ये उतना भी जटिल नहीं है, उतना भी मुश्किल नहीं है जैसा इसको अक्सर प्रस्तुत किया जाता है। जैसे जैसे आप मेरे साथ इस कोर्स में आगे बढ़ेंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इस कोर्स की जटिलताएं जो हैं वो आपके और आपके लिए और कम होती जाएंगी। आपके लिए ये कोर्स थोड़ा सा और सरल होता जाएगा। जैसा कि आप सभी को पता है, हम इस साल के आखिरी सप्ताह में आ चुके हैं और जैसा कि कोई भी साल खत्म होता है तो हम सभी को थोड़ा समय लगाना चाहिए ये देखने के लिए कि एक पुनरावलोकन के लिए कि इस साल हमने क्या किया और इस साल हम क्या करना चाहते थे जो हम नहीं कर पाए। ये अपने आप में एक बहुत अच्छी व्यवस्था है, आपको इस बारे में सोचना चाहिए और साथ के साथ उस प्रकार के लक्ष्य तय कीजिए। ये सोचिए कि 2023 में हम ऐसा क्या करेंगे जो हम पिछले साल नहीं कर पाए। आपका हर वर्ष पिछले वर्ष से बेहतर होना चाहिए। मैं कुछ बहुत बड़े लक्ष्य बनाने में विश्वास नहीं रखता, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हर वर्ष जो है पिछले वर्ष से कुछ बेहतर जरूर होना चाहिए। तो जो कुछ आपने पिछले साल किया, इस साल आप उससे बेहतर करें, यही मैं आपसे आशा करता हूं और यही मैं चाहूंगा कि आप इस साल करें। तो आप में से काफी छात्र क्योंकि इन क्लासेस की प्रेजेंटेशन चाहते हैं, तो मैं आपको, आप में से बहुत लोग जुड़े भी हुए हैं, लेकिन तब भी मैं आपको बता दूं कि इन क्ला, इस क्लास के खत्म होने के बाद सेम दिन इस क्लास की प्रेजेंटेशन जो है वो आपको atuljain UPSC गाइडेंस नाम के टेलीग्राम चैनल पर प्राप्त हो जाएगी। इस टेलीग्राम चैनल पर आपको मेरी करंट अफेयर्स क्लास जो मैं शाम को 4 बजे लेता हूं, जिसमें मैं रोजाना हिंदी भाषा में हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस इन दो प्रमुख समाचार पत्रों के सारे संपादकियों की चर्चा लाइव करता हूं, तो उसकी भी आपको प्रेजेंटेशन यहां पर मिलेगी। अगर आप उस क्लास को अटेंड नहीं कर रहे हैं तो मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा, ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उस क्लास को भी अटेंड करना शुरू करें, क्योंकि UPSC या किसी भी पब्लिक एग्जाम की तैयारी में आप करंट अफेयर्स को अगर इग्नोर करेंगे तो आपकी तैयारी जो है वो आधी अधूरी रह जाएगी। और अक्सर मैंने देखा है कि छात्र क्या करते हैं कि वो सोचते हैं करंट अफेयर्स के लिए साल के अंत में जो वो किताबें आती हैं, न्यूज का समरी आता है, उसको खरीद के पढ़ लेंगे, उससे आपको न्यूज की जानकारी तो मिल जाती है, लेकिन आपको जो खबर होती है उसका परिप्रेक्ष्य, उसका संदर्भ समझ में नहीं आता। और चूंकि आपको उसका संदर्भ समझ में नहीं आया, इसीलिए आपको उसे याद रखने में भारी समस्या आती है।
अगर आपको परिप्रेक्ष्य पता है, पूरी न्यूज साइकिल पता है, वो कैसे हुई, क्या हुई, क्या घटना थी, आपको ये सब पता है, उस पर अलग-अलग विचार पता हैं, तो आपको चीजों को याद रखने में ज्यादा समस्या नहीं आएगी। इसीलिए संपादकीयों को आप ध्यान से सुनते रहें, उनका विश्लेषण सुनते रहें, उन, उनकी चर्चा में भाग लेते रहें, तो आपको साल के अंत में करंट अफेयर्स की तैयारी में बहुत ही कम समय लगेगा और वो तैयारी आपकी बहुत अच्छे से हो जाएगी। चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आज हम इस पुस्तक के एक बहुत लंबे लेक्चर, बहुत लंबे चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं। चार अध्याय अब तक हम Ramesh Singh के समाप्त कर चुके हैं। अब हम शुरू करेंगे पांचवा अध्याय, जहां पे हम केवल भारत की बात करेंगे। हम बात करेंगे भारत में नियोजन की, यानी कि एक भारत देश में नियोजन की जो प्रक्रिया है वो कैसे चली, वो उसकी उसमें अलग-अलग पड़ाव क्या आए, अलग-अलग आयाम क्या आए, उसमें अलग-अलग सोचें क्या थी, वो किस तरह से परिवर्तित होती रही और किस तरह से वो अलग-अलग क्षेत्रों में सफल या विफल रही, इस बात को समझने का प्रयास हम इस अध्याय में करेंगे। ये लंबा अध्याय है, मैं आपको पहले से ही बताता आ रहा हूं कि पांचवा अध्याय जो है वो एक लंबा अध्याय है, इसमें काफी सारी क्लासेस लगने वाली हैं, लेकिन ये अध्याय भारतीय अर्थव्यवस्था की आपकी समझ को विकसित करने में बहुत बड़ा योगदान करेगा। देखिए, इस बात को भी समझिए कि हर चीज में से UPSC में सीधे प्रश्न नहीं आता। आपसे कोई भी UPSC में यह नहीं पूछेगा कि चौथी पंचवर्षीय योजना में क्या-क्या प्लान था यह बताइए, यह आपसे परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा। या फिर छठी पंचवर्षीय योजना में क्या विशेषताएं थी, उसमें क्या कमियां रह गई, यह भी आपसे नहीं पूछा जाएगा। लेकिन क्या होता है कि किसी देश का नियोजन जो होता है वो एक यात्रा जैसा होता है, और उस यात्रा के सारे पड़ावों को अगर आप समझ लेंगे तो जैसे आप देश का इतिहास पढ़ते हैं, आप किसी ने कोई, कोई ना कोई आपको पढ़ा रहा होगा भारत का इतिहास, तो आ, जैसे आप देश का राजनैतिक इतिहास पढ़ते हैं, देश का सांस्कृतिक इतिहास पढ़ते हैं, वैसे ही नियोजन जो है वो दरअसल भारत का आर्थिक इतिहास है। समझे कि नहीं समझे कि भारत का, अगर आपसे कहा जाए कि भाई भारत का आर्थिक इतिहास के बारे में आप क्या जानते हैं, तो दरअसल भारत का आर्थिक इतिहास आजादी के बाद से कम से कम पूरी तरह से नियोजन के माध्यम से ही होकर गुजरा है। तो अगर आप नियोजन के अलग-अलग चरण को समझ जाएंगे तो आप निश्चित तौर से स्वतंत्रता से लेके आज तक के भारत के आर्थिक इतिहास की चर्चा आसानी से कर पाएंगे। और हम सभी को पता है कि अगर आपको वर्तमान अर्थव्यवस्था में क्या कमियां हैं, क्या उसकी सशक्तताएं हैं, क्या उसको लेके लोगों के दिल में संशय है, ऐसे कौन से कदम है जो भारत अब नहीं उठाता है, या फिर ऐसे कौन से कदम है जो भारत को आपको लगता है कि उठाने चाहिए, इन सारी चीजों के जो हमारे फैसले होते हैं वो किसी ना किसी तरीके से इतिहास में निहित तो होते ही हैं।
इतिहास का कुछ ना कुछ रोल जरूर होता है ऐसे सारे फैसलों में। तो अगर हम भारत का आर्थिक इतिहास समझेंगे तो हमको यह बात समझ में आएगी कि भारतीय अर्थव्यवस्था जैसी बनी है वैसी दरअसल क्यों बनी है, और अगर इस, इस, इस अपनी संरचना से वो किसी और दिशा में भी जाना चाहेगी तो वो क्यों जाना चाहेगी और वो कैसे जाएगी। ये समझ जो हमारी विकसित होगी, ये विकसित होगी भारत में नियोजन के इतिहास को समझ के। तो मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे साथ इस यात्रा पर चलने के लिए। हम इस यात्रा पर जाएंगे जहां पर हम भारत में नियोजन के इतिहास को समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर, अध्याय पांच, भारत में नियोजन। तो सबसे पहले यह हमको पता है, इसकी हम चर्चा पहले कर चुके हैं कि नियोजन जो है एक प्रक्रिया के तौर पे इसका प्रारंभ सोवियत संघ में हुआ था 1928 से। यह तो मैं आपको बता चुका हूं कि सोवियत संघ में इसका प्रारंभ हुआ था, स्टालिन ने किया था, 1928 में इसका प्रारंभ हुआ था। लेकिन उस समय सोशल मीडिया नहीं था, उस समय मीडिया पर भी जो है बहुत अंकुश था, खास तौर पे रूस जैसे देशों में जो कि समाजवादी होते थे। तो बाहरी दुनिया को नियोजन की प्रक्रिया का पता कुछ ज्यादा चला नहीं। तो रूस ने यह प्रक्रिया प्रारंभ कर दी 1928 से, लेकिन बाहरी दुनिया को इस प्रक्रिया का की शुरुआत का अंदाजा हुआ 1930 में जाके। 1930 में जाके दुनिया को पता चला कि ओ अच्छा, रूस जो है वो अपना विकास, यानी कि सोवियत संघ जो है, रूस बेसिकली ये देश जो हैं ये अपना विकास इस प्रकार से कर रहे हैं, एक नियोजित तरीके से, एक राष्ट्रीय योजना बना के कर रहे हैं। ये 1930 में ही बाकी दुनिया को पता चला, उसके पहले पता नहीं चला। ठीक है, अब परतंत्र भारत जो था, उस समय भारत परतंत्र था, भारत गुलाम था, अंग्रेजों की भारत पे शासन था, अंग्रेज सरकार भारत का शासन चलाती थी। तो भारत में भी उस समय अलग-अलग प्रकार के नेता थे। देखिए, गुलाम भारत में भी राजनीति पूरी तरह से विकसित थी। परतंत्र भारत में भी आपको पूंजीवादी नेता मिलेंगे, आपको समाजवादी नेता मिलेंगे, आपको कट्टरपंथी नेता मिलेंगे, आपको उदारवादी नेता मिलेंगे, आपको हिंदू दक्षिणपंथी नेता मिलेंगे, आपको इस्लामिक नेता मिलेंगे, आपको हर तरह के नेता परतंत्र भारत में भी मिलेंगे, क्योंकि राजनीतिक गतिविधि भारत में बहुत थी उस समय में भी। लेकिन लगभग सभी के सभी, देखिए ये एक खास बात थी कि भारत में ऐसे नेता जो कि पूंजीवाद समर्थक भी माने जाते थे, वो नेता भी ये कहते थे कि नियोजन होना चाहिए, कि नियोजन के पक्ष में भारत के लगभग सभी नेता थे। यह बड़ी हैरानी की बात है कि ब्रिटेन और अमेरिका की जो नीतियां थी उनका उतना प्रभाव भारतीय नेता नेताओं के मन मस्तिष्क पर नहीं आ पाया था कि वो ये कहें कि यार नियोजन को तो हम बेकार चीज है, इसको हम नहीं करेंगे। सभी नेता, लगभग सभी नेता ये कहते थे कि नियोजन होना ही चाहिए। और ये मैं आपको बता ही चुका हूं कि भारत का आर्थिक इतिहास जो है दरअसल नियोजन का ही इतिहास है। तो अगर आपको इस देश की आर्थिक यात्रा को समझना है तो आपको नियोजन की यात्रा को समझना होगा।
नियोजन की यात्रा ही आपको पूरी पूरी जानकारी दे देगी कि इस देश की आर्थिक यात्रा कैसे हुई है। यहां तक कि यहां तक कि जब हम कहते हैं कि 1991 में भारत ने अपने समाजवाद के जो आ, के, के जो आ, क्या कहते हैं, समाजवाद का जो भारत की अर्थव्यवस्था में समावेशन था उसको निकाल फेंका और लगभग भारत पूंजीवाद की ओर बढ़ गया। और पूंजीवाद में हमने क्या पढ़ा है, पूंजीवाद में नियोजन नहीं होता। तो भारत में यह प्रक्रिया भी जो आई ये नियोजन के तहत ही आई। ये समझिएगा कि 1991 में जो आर्थिक सुधार भारत में किए गए, जिस तरह का उदारीकरण भारत में किया गया, तो ऐसा हम क्या मान के चलेंगे उदारीकरण हुआ मतलब नियोजन कम हो गया होगा या खत्म हो गया होगा, ऐसा नहीं है। भारत में उदारीकरण भी नियोजन के तहत आया, यानी कि भारत में जो उदारीकरण भी हुआ यह भी नियोजित उदारीकरण था। यह अपने आप में बड़ी यूनिक बात है, बड़ी अनोखी बात है कि यह नियोजित उदारीकरण ही था। भारत की पंचवर्षीय योजनाओं में इसके लिए प्रावधान किया गया था। इसके बाद की जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं उनमें उदारीकरण का प्रावधान किया गया। तो भारत का जो उदारीकरण भी हुआ वो एक तरह से, जो भारत एक तरह से हम कहते हैं बाजार अर्थव्यवस्था भी बनने लगा, वो वो नियोजित तरीके से ही बना, वो भी अनियोजित तरीके से नहीं बना। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि भारत के आर्थिक इतिहास का तकरीबन पूरा हिस्सा नियोजन के अंतर्गत ही हुआ है। नियोजन के बिना भारत के आर्थिक इतिहास में कोई घटना लगभग नहीं हुई। ठीक है, यहां तक स्पष्ट है, बहुत ही आसान है, इसमें कोई खास बात नहीं है। अब देखिए, ऐसा नहीं है कि नियोजन का काम हमने आजाद होने के बाद शुरू किया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। नियोजन का जो काम था, नियोजन पर जो विचार थे, वो अनेकों नेताओं ने, अनेकों समूहों ने, अनेकों संगठनों ने, अनेकों ऐसे लोगों ने जो कि शायद नेता नहीं थे लेकिन प्रभावशाली व्यक्ति थे, ऐसे लोगों ने नियोजन पर काम करना आजादी के पहले ही प्रारंभ कर दिया था। इसके दो कारण थे। पहला कारण तो यह था कि ब्रिटिश सरकार को नियोजन के लिए प्रेरित करें। उनको ऐसा लगता था कि भाई अगर हम एक नियोजन करने का खाका बनाकर, एक तरह का एक हम ब्लूप्रिंट बना के सरकार को दे देंगे कि देखिए ऐसा नियोजन कर सकते हैं, तो शायद सरकार नियोजन करने में रुचि अपनी जगा ले, शायद सरकार का नियोजन करने में इंटरेस्ट जाग जाए, और अगर ये इंटरेस्ट जाग जाए तो शायद ब्रिटिश सरकार नियोजन करे या फिर जिस भी प्रकार का वो नियोजन कर रही है उसको बेहतर कर दे। तो एक तो एक तो लक्ष्य था ब्रिटिशों को प्रेरित करना कि ब्रिटिश सरकार को हम प्रेरित कर पाएं, ये एक लक्ष्य था कि हम नियोजन का एक एक मॉडल बना के देते हैं सरकार को कि भाई आप ऐसे करके देखो, या हम ये रेकमेंड करते हैं, हम ये अनुशंसा करते हैं कि आप ऐसे करो, तो अगर हम बहुत लोग करके देंगे तो सरकार शायद सुन ले हमारी। तो एक तो लक्ष्य ये था, और दूसरा लक्ष्य ये था कि कभी ना कभी भारत स्वतंत्र होगा। मैंने आपको बताया था ना कि 40 का दशक आते आते तो सबको अंदाजा हो ही गया था कि भारत आजाद होगा, लेकिन उसके पहले भी सबको यह तो पता था कि चलिए कभी ना कभी तो भारत आजाद होगा, कभी ना कभी तो ऐसा होगा कि भारत में भारतीयों की सरकार बनेगी। तो उस समय जब भी हमारा भविष्य का स्वतंत्र भारत होगा उसकी क्या दिशा होगी। देखिए, जब देश आजाद होता है, अगर आप देश की दिशा सोचने उसी दिन बैठते हो तो भाई फिर तो बड़ी समस्या होगी कि नहीं होगी? समझ रहे हैं कि आप नहीं समझ रहे? तो आप पॉलिटी की क्लास में आपको बताया गया होगा ये कि जब संविधान का भी निर्माण हुआ तो ऐसा थोड़ा ना है कि आजादी के बाद ही सबने सोचना शुरू किया कि अच्छा संविधान बनना है, चलो सोचना शुरू करते हैं। संविधान सभा बनी उसके बाद जो भी है संविधान की सभा जो है आधिकारिक तौर पर उसके बाद चर्चाएं शुरू हुई, बहस शुरू हुई, लेकिन संविधान का प्रारूप क्या होगा ये तो दिमाग में बहुत लोगों ने सोचना शुरू कर दिया था ना। ऐसे ही आर्थिक नियोजन स्वतंत्र भारत का किस प्रकार से होगा, ये विचारधारा, ये इस, इस बारे में सोच विचार तो पहले ही प्रारंभ हो गया था ना। वरना देश आजाद होगा, आप सोचोगे अच्छा प्लानिंग भी करनी है, चलो आज बैठते हैं, अभी आज से बैठना शुरू करते हैं, फिर तो आपको पहला प्लान बनाने में पांच सात साल लग जाएंगे, तो फिर वो कब, उन पांच सात साल में देश का क्या होगा? तो आपको स्वतंत्रता के लिए तैयारी तो पहले करनी पड़ती है कि नहीं करनी पड़ती? मतलब ये वही बात है ना कि जिस दिन आपके एग्जाम की डेट आएगी उस दिन पढ़ने बैठोगे क्या आप? नहीं बैठोगे ना, उसके पहले से भी तैयारी करोगे कि हाँ कभी तो डेट आएगी ना एग्जाम की, तो इसीलिए मैं पहले से तैयारी करके रखता हूं। तो यह महत्वपूर्ण बात है कि स्वतंत्र भारत जब भी होगा उसको हमें दिशा देनी है। तो दो लक्ष्य थे, पहला ब्रिटिश सरकार को प्रेरित करना कि वो नियोजन करे, बेहतर नियोजन करे, और दूसरा कि देश जब भी आजाद हो, जब भी ऐसा हो कि देश आजाद हो, वो एक नियोजन जो है वो किस प्रकार से करेगा, उसकी आर्थिक नीतियां क्या होंगी, उनको एक सही एक उचित दिशा प्रदान करना, यह दूसरा लक्ष्य था। ठीक है, ये एकदम स्पष्ट है, इसमें कोई समस्या नहीं कि दो लक्ष्य थे। तो इस दिशा में जो पहली योजना आई वो आई डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की योजना। मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया कौन थे? मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया भारत के सबसे लोकप्रिय अभियंता थे, ये बहुत बड़े इंजीनियर थे। अभी भी 15 सितंबर को पूरे देश में इंजीनियर्स डे मनाया जाता है, अभियंता दिवस, और 15 सितंबर इनका जन्म दिवस है। ठीक है, तो विश्वेश्वरैया जो थे ये बहुत ही प्रसिद्ध इंजीनियर थे और भारत के दक्षिणी हिस्से में जो एक तरह की सिंचाई की व्यवस्था जो की वो इन्होंने अकेले अकेले की थी, अकेले ही इन्होंने अनेकों प्रोजेक्ट्स को चलाया और बहुत आगे लेकर गए। तो डॉक्टर एम विश्वेश्वरैया जो थे, इन्होंने पहली बार एक इस प्रकार का प्रारूप बनाया कि भारत अपनी प्लानिंग किस तरह से करेगा, आजाद भारत नियोजन कैसे करेगा। मैसूर के दीवान भी रहे थे या प्रशासनिक पदों पर भी रहे थे। तो 1934 में इनकी पुस्तक आई, पुस्तक का नाम था the planned economy of India.
उसमें इन्होंने पहली बार नियोजन की एक रूपरेखा प्रस्तुत की कि यार नियोजन किस तरह से किया जाएगा। अब देखिए, ये एक इंजीनियर थे, ये एक टेक्नोक्रेट थे, तो इनका बहुत ही क्लियर विजन था, बहुत ही स्पष्ट इनकी विचारधारा थी कि हम लोकतांत्रिक पूंजीवाद रखेंगे। इनकी विचारधारा काफी कुछ लोकतांत्रिक पूंजीवाद जैसी थी। लोकतांत्रिक पूंजीवाद का उदाहरण क्या है? अमेरिका है ना भाई, लोकतांत्रिक है, चुनाव होते हैं लेकिन पूंजीवाद है, है ना। लोकतांत्रिक पूंजीवाद यानी कि सबसे क्लियर एग्जांपल अमेरिका है। तो लोकतांत्रिक पूंजीवाद जैसे विचार विश्वेश्वरैया योजना में थे कि हम एक लोकतांत्रिक पूंजीवाद जैसा देश बनेंगे। उनमें मुख्य बातें क्या थी? औद्योगिकीकरण पे हम बल देंगे, उद्योग धंधों का विकास करेंगे, श्रम को देखिए, देखिए कितनी ऐसी बात है जो हम आज कहते हैं वो, वो विश्वेश्वरैया साहब ने 1934 में कही थी कि श्रम को कृषि से उद्योगों की ओर संक्रमण कराएंगे, कि भारत की जो मैन पावर सारी की सारी खेतों में लगी हुई है, जो भारत का व्यक्ति कृषि कर रहा है, इसे हमें कृषि से शिफ्ट करा के उद्योगों में लाना पड़ेगा। यानी कि अपनी जो मैन पावर है उसको हमें, अपने मानवीय श्रम को हमें यहां से यहां लाना ही पड़ेगा, कृषि से उद्योगों की तरफ इसका प्रस्थान कराना पड़ेगा। ये एक प्रक्रिया हमको शुरू करनी पड़ेगी, तभी हमारा जिस तरह से हम औद्योगिकीकरण चाहते हैं वो तभी संभव हो पाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि एक दशक के समय में 10 वर्ष के अंदर हमें अपने देश की आय को दोगुना करना होगा। अब देखिए, ये अक्सर आपने सुना होगा प्रधानमंत्री कहते हैं कि 2.5 साल में या 5 साल में हम किसानों की आय दोगुनी कर देंगे। देखिए, विश्वेश्वरैया साहब 1934 में ये सब कहते थे कि एक दशक में हमें देश की आय को दोगुना करना होगा। और विश्वेश्वरैया साहब जो थे वो बड़े प्रसिद्ध थे, मतलब वो बहुत ज्यादा जाने माने व्यक्ति थे। तो ऐसा माना गया कि शायद अंग्रेज सरकार उनकी बातों को सुनेगी, कुछ कार्यवाही करेगी उस पर, उन, इनकी बातों को गंभीरता से लेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अंग्रेजी सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की, ना ही इनको किसी सलाह मशवरे के लिए बुलाया, ना ही इनकी रिपोर्ट पर किसी प्रकार का कोई ध्यान दिया। बस इससे हुआ ये कि क्योंकि विश्वेश्वरैया साहब बहुत लोकप्रिय थे, इन्होंने पुस्तक लिखी तो बहुत लोगों ने पढ़ी, उस पर बहुत चर्चा हुई, तो देश का जो शिक्षित वर्ग था उसमें नियोजन की स्वीकार्यता बढ़ी। उन लोगों को यह समझ में आया कि अच्छा, आप समझ रहे हैं ना, उसके पहले देश में इस तरह का कोई एक्सपोजर नहीं था, लोगों को इस बारे में कुछ पता नहीं था कि ऐसे भी किया जा सकता है। लेकिन शिक्षित वर्ग को इसके बाद पता चला कि अर्थव्यवस्था को हम ऐसे भी आगे बढ़ा सकते हैं, एक नियोजित तरीके से भी हम आर्थिक विकास कर सकते हैं। यही दरअसल विश्वेश्वरैया योजना की सबसे बड़ी उपलब्धि थी कि देश के शिक्षित वर्ग को इन्होंने नियोजन के बारे में एक तरह से, अ, जानकारी प्रदान की, जागरूक बनाया। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि विश्वेश्वरैया साहब के बाद और क्या हुआ इस पूरे नियोजन की प्रक्रिया में।
तो विश्वेश्वरैया साहब के प्लान ने, विश्वेश्वर, डॉक्टर विश्वेश्वरैया, मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया का जो नियोजन का जो उन्होंने एक खाका दिया, एक प्रारूप दिया, जैसा कि मैंने आपको बताया कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। ऐसा नहीं हुआ कि सरकार ने उसको लेकर अपनी नीतियों में कोई बदलाव किया या उससे कोई बहुत बड़ी चेतना जागी, पर वो एक तरह की शुरुआत थी। एक भारतीय व्यक्ति द्वारा एक इस प्रकार की, ए, ए, एक इस प्रकार का प्रस्ताव रखा गया कि हमें राष्ट्र में आर्थिक नियोजन किस तरह से करना चाहिए। तो ये अपने आप में एक बहुत ही, एक बहुत नई शुरुआत थी, बहुत नई बात थी। तो इस रास्ते पर आगे अनेकों प्रकार से हम चले। तो जैसे अब अगला उदाहरण जो हम लेंगे, ये उदाहरण है फिक्की का प्रस्ताव। अब फिक्की क्या है? फिक्की एक बॉडी है, एक उद्योग, उद्योग धंधों की बॉडी है जो कि आज भी है। हम सभी आजकल भी फिक्की का नाम सुनते हैं। अक्सर समाचार पत्रों में आता है कि फिक्की की बैठक हुई, प्रधानमंत्री ने उसकी अध्यक्षता की या उद्योग मंत्री ने या, या वित्त मंत्री ने उसकी अध्यक्षता की, उसमें भाग लिया, ये हम अक्सर सुनते हैं। तो फिक्की क्या है? Federation of Indian chambers of commerce and industry, ठीक है, यानी कि भारत के जो उद्योग धंधे हैं, भारत का जो वाणिज्य है, भारत के जो उद्योग धंधे हैं, उनकी ये एक तरह की फेडरेशन है, उनका एक तरह का ये संघ है। तो दरअसल है क्या, भारत के पूंजीपतियों का, जो भारत के कुछ प्रमुख पूंजीपति हैं, उनका आपसी ये एक संगठन है, एक संघ है, ठीक है। तो फिक्की एक संस्थान ने, ये क्या है, उद्योगपतियों का सर्वप्रमुख संघ है, ठीक है। और ये एकदम स्पष्ट है कि फिक्की जैसे संस्थान ने, देखिए इसमें लोग कौन हैं, सारे के सारे उद्योगपति हैं। उद्योगपति नाम से हम क्या समझते हैं कि ये पूंजीवादी होंगे। उद्योगपति नाम से हम सबको ये एक भावना आती है कि नहीं, उद्योगपति हैं मतलब पूंजीवादी होंगे ही होंगे, और पूंजीवादी हैं तो नियोजन के खिलाफ होंगे ही होंगे। अब तक हमको यह समझ में आता है। लेकिन देखिए यहां पर इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये ऐसा चाहते थे, देखिए आप इनके पहले विचार सुनिए तब मैं उसको एक्सप्लेन करूंगा। तो फिक्की के जो उस समय के अध्यक्ष थे एनआर सरकार, उन्होंने कहा कि सरकारी अहस्तक्षेप, अहस्तक्षेप यानी कि सरकार का हस्तक्षेप ना करना, यह बीते युग की बात है कि सरकार का अर्थव्यवस्था कैसे आगे बढ़ेगी, इस, इसमें सरकार का कोई रुचि ना लेना, इसमें सरकार का कोई योगदान न देना, यह क्या है, पुराने जमाने की बात है, बीते युग की बात है। और आजकल के युग में हमें क्या जरूरत है, भारत जैसे एक अविकसित देश को, गरीब देश को नियोजन की सख्त आवश्यकता है। सोचिए, एक उद्योगपतियों की बॉडी, भारत के उद्योगपतियों का समूह जो है वो ये कह रहा है कि भारत को नियोजन की सख्त आवश्यकता है।
आपको ऐसा नहीं लगता कि जो मैंने आपको पहले पढ़ाया था उसके थोड़ा विपरीत जा रहा है ये सब कुछ? तो आपको मैंने अब तक क्या पढ़ाया कि जहां पर उद्योगपति होंगे, पूंजीपति होंगे, वो कहेंगे नहीं नहीं नहीं, बाजार अर्थव्यवस्था दीजिए हमको, तो हमें पूंजीवाद तो चाहिए ही, हमें तो मतलब सरकारी हस्तक्षेप तो बिल्कुल नहीं चाहिए। अब तक आपको यह बताया है कि नहीं बताया मैंने? लेकिन देखिए, परिप्रेक्ष्य को समझिए, उस समय की परिस्थिति को समझिए। उस समय की परिस्थिति क्या थी? पहली बात, भारत में पूंजीपति जो थे वो कम थे और कमजोर थे। यह भी आपको पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया है? तो अगर आप भारत के पूंजीपतियों को मुक्त बाजार दे भी देंगे, आपने भारत के पूंजीपतियों को मुक्त बाजार दे भी दिया, तो उस बाजार में वो कर क्या पाते? क्योंकि ना तो उनके पास पूंजी है, ना उनके पास तकनीकी सामर्थ्य है, ना उनके बाजार में क्रय शक्ति है। ये सारी बातें आपको पढ़ाई है कि नहीं पढ़ाई है पहले? देखिए, economics में इसीलिए बोलता हूं, थोड़ा दिमाग लगाने वाला विषय है। Economics में हमेशा ऐसा नहीं कि ये थ्योरी है यही सच रहेगी। थ्योरी जो है समय के अनुसार उसको कहां पर सच है कहां पर गलत है वो बदलता रहेगा। आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? आप ऐसा समझ लीजिए कि आप एक छोटे बच्चे को जिसको चलना नहीं आता, आप बहुत बड़े स्टेडियम में जाके फुटबॉल के साथ छोड़ दीजिए, खेल पाएगा वो? अरे उसको चलना ही नहीं आता ना भाई, तो उसके लिए किस काम का है कि बड़ा अच्छा स्टेडियम है, बड़ी अच्छी लाइटें लगी हुई हैं, फुटबॉल है, वो खेल सकता। अरे उसको चलना नहीं आता यार। आपको समझ में आया कि नहीं आया? तो भारत के जो निजी उद्योग थे उनकी स्थिति ऐसी ही थी, वो कमजोर थे, उनके पास सामर्थ्य नहीं थी, उनके पास ना तो पूंजी थी, ना उतना उत्पादन था, ना उतनी तकनीकी कुशलता थी, ना उतनी मानविकी कुशल कुशलता थी, उस तरह का श्रम नहीं था, उस तरह का उनके अंदर भी उद्यमीपन नहीं था कि वो नए उद्योग धंधे चालू कर पाएं। और सबसे बड़ी बात, बाजार अविकसित था, वो बना भी लें तो खरीदेगा कौन? क्रय शक्ति बाजार में थी नहीं, नितांत गरीबी थी। तो उनको पता था, उद्योगपतियों को भी यह पता था कि जब तक सरकार का हाथ इसमें नहीं आएगा तो बाजार के अदृश्य हाथ की बजाय उनका सर, उनको सरकार का दिखने वाला हाथ चाहिए था कि भैया आप आइए, आप आके पहले थोड़ा सा बाजार बनाइए, आप आके पहले निवेश कीजिए, आप आके ऐसी परिस्थितियां बनाइए कि हम लोग कुछ कर पाएं। याद है कि नहीं याद है? आपको पढ़ाया था मैंने ये कि सरकार जब, सरकारी उद्योग जब अच्छा करते हैं तो उनका एक लक्ष्य यह भी था कि वो निजी उद्योगों के लिए बढ़िया शानदार प्लेटफॉर्म तैयार करके दे। ये पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? तो बस यही है। तो यहां पे इस बात को समझिए कि फिक्की भी यह कह रहा था कि सरकार को दूर रहना पुरानी बात हो गई, अब आपको आना पड़ेगा।
आप आइए और आप हस्तक्षेप करके नियोजन कीजिए आप, ठीक है। और फिक्की ने यह भी कहा कि एक बड़ा हाई पावर आप एक इंस्टीट्यूट बनाइए, उच्च शक्ति वाला एक आप एक संस्था बनाइए जिसका, जिसको नाम उन्होंने दिया राष्ट्रीय योजना आयोग, कि आप एक देश का राष्ट्रीय योजना आयोग जैसी एक बॉडी बनाइए, एक संस्थान बनाइए जिसके पास उच्च शक्तियां हो, एक ऐसी हाई पावर चीज आप बनाइए और वो ये चीज करे। और इसमें हमें जरूरत क्या है, फिक्की ने देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही कि भारतीय अर्थव्यवस्था को अतीत से संरचनात्मक विच्छेद की आवश्यकता है। यानी कि अब तक हमारी अर्थव्यवस्था जिस प्रकार से, जिन तरीकों से चली है, उन सारे तरीकों से हमको संरचनात्मक विच्छेद करना है। तो अब तक हमारी अर्थव्यवस्था जैसे चली है, हमको उससे अलग होकर आगे जाना है। हमें यह ब्रेकेज चाहिए, हमें तोड़ना है, हमें यह संबंध तोड़ना है कि हमारी अर्थव्यवस्था अब तक जिस तरह की है, जिस तरह की व्यवस्था पर हम चलते आए हैं, वो अब काम नहीं करेगी। क्योंकि उनको यह स्पष्ट था कि वैसी व्यवस्था में उद्योग धंधों का भारत में विकास नहीं हो सकता। इस विकास के लिए जरूरी है कि सरकार एक संरचनात्मक विच्छेद करे, उसके लिए एक शक्तिशाली योजना आयोग जैसी एक संस्थान का वो निर्माण करे और वो इस चीज को आगे लेके जाए। और देखिए एकदम स्पष्ट है, यहां पे स्पष्ट होता है कि फिक्की जो कि उद्योग धंधों की एक बॉडी है, उद्योगपतियों की बॉडी है, वो भी, उसको भी कीन्स के सिद्धांतों की ओर झुकाव था। उसका एक कारण यह भी था कि यह बात हम कब की कर रहे हैं, कब की बात है ये, 1930, 40 इस रेंज के, इस टाइम की बात है, आजादी से पहले की बात है ना। तो आजादी के पहले 1929 की जो आर्थिक मंदी थी उसको बहुत दिन हुए नहीं थे। तो 1929 की आर्थिक मंदी के बाद सभी के दिमाग में संशय तो था कि केवल बाजार जो है वो अर्थव्यवस्था को चला सकता है कि नहीं, इस बात पर सबको निश्चित तौर पर संदेह था। ठीक है, इस पर सबको एकदम निश्चित संदेह था कि केवल बाजार जो है वो अर्थव्यवस्था को चला सकता है कि नहीं, और राज्य का जो हस्तक्षेप है वो आवश्यक है। ये बात मानी जाने लगी थी कि राज्य को यार कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो आपको मिलावट राज्य की भी करनी पड़ेगी। तो फिक्की ने भी इस तरह का प्रस्ताव दिया कि भाई आप एक ऐसा राष्ट्रीय योजना आयोग बनाइए और आप दखलंदाजी कीजिए, आप इंटरफियर कीजिए, आप नियोजन की प्रक्रिया में आधिकारिक तौर पर शामिल हों, आप एक राष्ट्रीय योजना आयोग बनाएं जो शक्तिशाली हो, जिसके पास शक्तियां हो। तो ये फिक्की का प्रस्ताव था। ठीक है भाई, ये हुआ फिक्की का प्रस्ताव।
अब आते हैं सबसे महत्वपूर्ण प्रस्ताव पर। भाई, आजादी के पहले भारतीयों की सबसे महत्वपूर्ण संस्था कौन सी थी? कांग्रेस। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सबसे महत्वपूर्ण संस्था थी, है ना, ये क्लियर है। तो निश्चित तौर पे अगर कांग्रेस कोई योजना लेके आएगी तो एक तरह से ऐसा माना जाएगा कि ये योजना सबसे ज्यादा भारतीयों की प्रतिनिधि है कि नहीं है, क्योंकि आजादी के पहले मतलब भारतीयों की सबसे बड़ी प्रतिनिधि संस्था क्या थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। तो यहां पर भी यह स्पष्ट है कि अगर कांग्रेस ने ऐसा कहा है तो ज्यादा से ज्यादा भारतीय इस बात का अनुमोदन और समर्थन करते होंगे। अब देखिए, कांग्रेस के बारे में भी आप एक बात को समझिए कि उस समय की कांग्रेस आजकल की भारतीय राजनीतिक पार्टियों जैसी नहीं थी। तो आजकल की भारतीय राजनीतिक पार्टियां कैसी होती हैं कि उसमें पूरी पार्टी का एक ही सोचने का तरीका होता है, होता है कि नहीं होता है? मतलब आजकल आप देखिए, जैसे भारतीय जनता पार्टी है, तो भारतीय जनता पार्टी में क्या आप ऐसा सोच भी सकते हैं कि कोई भारतीय जनता पार्टी का नेता उठकर यह कह सकता है कि भाई नरेंद्र मोदी जो सोचते हैं मैं उससे अलग सोचता हूं? क्या ऐसा संभव है? आपको लगता है ऐसा हो सकता है? शायद अगले ही दिन वो व्यक्ति पार्टी से निष्कासित हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? उसका करियर तो खत्म हो जाएगा पूरी तरह से, ऐसा हो जाएगा ना? ऐसे ही सेम सारी पार्टियों में है। कांग्रेस पार्टी में कोई उठकर यह कह दे भाई मैं राहुल गांधी और सोनिया गांधी से अलग विचार रखता हूं, आपको लगता है वो कांग्रेस पार्टी में तरक्की कर सकता है? नहीं कर सकता। सारी पार्टियां लगभग ऐसी ही हैं। अब, अब, कोई भी आप ले लीजिए, आजकल तो आम आदमी पार्टी में कोई कह दे मैं अरविंद केजरीवाल से अलग विचार रखता हूं, आपको लगता है वो प्रगति कर सकता है? सभी दलों की अब स्थिति लगभग ऐसी ही हो गई है कि सारे दलों के अंदर एक आवाज है, एक मत है। लेकिन उस समय की जो राजनीतिक पार्टियां होती थीं, और ये एक बहुत अच्छी स्वस्थ परंपरा थी, ये परंपरा हम लोगों ने धीरे-धीरे पिछले एक दो दशक में खो दी है। इनफैक्ट आप याद करें, आज से आप में से लोग बहुत बच्चे होंगे उस समय, नब्बे के दशक तक भी, नब्बे के दशक तक भी आप देखेंगे कि कांग्रेस पार्टी के अंदर अनेकों गुट होते थे और वो आपस में चुनाव लड़ते थे। मुझे अभी भी याद है कांग्रेस के अध्यक्ष के लिए चुनाव हुआ था जिसमें ये सीताराम केसरी, शरद पवार और राजेश पायलट, इन तीन बड़े नेताओं ने चुनाव लड़ा था। सीताराम केसरी वो चुनाव जीते थे। आप समझ रहे हैं? तो इस प्रकार से अध्यक्ष पद के लिए इस प्रकार के चुनाव होते थे और पार्टी में लोगों के अलग-अलग मत होते थे। उसके बाद भी ऐसा नहीं होता था कि अगर कोई इसने मेरे विरुद्ध चुनाव लड़ा तो मैं इसको पार्टी से निकाल दूंगा। अगर सरकार बनती तो उनको बड़ा मंत्री भी बनाया जाता। तो इस प्रकार की एक परंपरा होती थी, इस प्रकार की बातें होती थी। अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी भारतीय जनता पार्टी में, इन दोनों के मत काफी चीजों पे अलग होते थे, सबको पता था, लेकिन तब भी दोनों एक ही पार्टी में रहे। एक प्रधानमंत्री रहा, दूसरा उप प्रधानमंत्री रहा।
ठीक है, ये इस तरह से दोनों ने एक दूसरे का साथ दिया हमेशा। तो आप समझ रहे हैं, तो एक वो मतों की भिन्नता स्वीकार्य होती थी राजनीति में, और अब वो नहीं रही है। खैर वो एक अलग मुद्दा है, कभी हम इंडियन पॉलिटी या कंटेम्प्ररी पॉलिटिक्स पढ़ेंगे, वर्तमान की राजनीति, उस पर बात करेंगे तब इन चीजों पर। लेकिन उस समय कांग्रेस में भी अनेकों धड़े होते थे, अनेकों ग्रुप होते थे। कांग्रेस क्योंकि उस समय कोई ऐसा नहीं था कि भाई एक ही तरह की सोच की पार्टी है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस थी। तो जो भी इस आंदोलन से जुड़ना चाहता था वो कांग्रेस से जुड़ जाता था। तो निश्चित तौर पे कांग्रेस के सबसे बड़े नेता गांधी थे, ये सबको पता है, महात्मा गांधी सबसे बड़े नेता थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सभी लोग गांधी से सहमत होते थे, ऐसा नहीं है। तो गांधी एक बुजुर्ग नेता हो गए थे तब तक, और कांग्रेस के अंदर जो युवा धड़ा था, जैसे जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, ये लोग गांधी से बहुत सारी चीजों पर इनके विचार नहीं मिलते थे। तो कांग्रेस के अंदर गांधी और जो हार्डकोर गांधी को मानने वाले थे, गांधीवादी लोग, वो ये कहते थे कि भाई हमें किसी एक प्रकार की योजनाबद्ध प्रतिबद्धता नहीं दिखानी चाहिए कि हम अपने देश में नियोजन कैसे करेंगे, इसको लेके हम वादा नहीं करते, अभी से हम अपने आप को कमिट नहीं करते, हम देखते हैं। मतलब गांधी की भी आप देखिए, महात्मा गांधी की जो आर्थिक नीति थी वो बहुत ही स्थानिक थी। गांधी की आर्थिक नीति बहुत ही गांव पर आधारित थी। और अगर आप एकदम, मैं एक अर्थ, अर्थशास्त्र के अध्यापक की तरह सोचूं तो मैं कहूंगा कि गांधी की आर्थिक नीति जो थी वो स्केलेबल नहीं थी। स्केलेबल मतलब वो एक जगह पर तो सत्य हो सकती है, मैं पूरे देश पे उसको लागू शायद नहीं कर सकता। तो औद्योगिकीकरण की जो नीति है, ये एक जो विकास की नीति है, गांधी ने कभी भी खुलकर इसका समर्थन नहीं किया, गांधी ने खुलकर इसका विरोध भी नहीं किया। तो गांधी एक तरह से अर्थशास्त्र में आर्थिक नीतियों को लेकर गांधी का स्टैंड क्या था, ये गांधी ने बहुत ज्यादा स्पष्ट कभी किया नहीं। अब उसका, उसके कई कारण हो सकते हैं कि गांधी गांव को लेकर बड़े कटिबद्ध थे, गांधी शहरीकरण के खिलाफ थे, तो अब उसके उन्हें लगता था कि औद्योगिकीकरण का वो समर्थन करेंगे तो शहरीकरण तो होगा ही होगा, तो यहां पे एक, एक मत में विचार, एक थोड़ा परिवर्तन आ जाता है। इसके अलावा यह भी हो सकता है कि गांधी को खुद ही बहुत स्पष्ट ना हो, क्योंकि गांधी खुद ही इस बात को मानते थे कि मुझे सब कुछ नहीं आता, मैं चीजें सीखता रहता हूं। तो गांधी शायद खुद ही इस बात को लेकर बहुत स्पष्ट नहीं थे कि आर्थिक विकास कैसे किया जाए। तो गांधी और गांधीवादी जो थे वो एकदम स्पष्ट थे इस बात को लेकर कि भाई हम किसी एक सोचने के तरीके के साथ अपने आप को अभी जोड़ना नहीं चाहते कि भाई हम योजना बनाएंगे, हम नियोजित होंगे या अनियोजित होंगे, नियोजित होंगे तो हम इन योजनाएं किस प्रकार की बनाएंगे, उनका प्रारूप क्या होगा वगैरह वगैरह। इस तरह की चीजों से हम अभी जुड़ना नहीं चाहते। ये गांधी और गांधीवादियों का बिल्कुल क्लियर स्टैंड था, वो एकदम स्पष्ट थे इस बात को लेके। लेकिन तब तक कांग्रेस पर राज कौन कर रहा था? गांधी के जूनियर कर रहे थे, जो गांधी से एक पीढ़ी नीचे के लोग थे। जैसे 1938 में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? सुभाष चंद्र बोस थे। सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया। सुभाष चंद्र बोस ने और उनके खास एकदम, उनके खास मित्र जवाहरलाल नेहरू, इन दोनों ने मिलकर दरअसल इसका गठन किया। तो सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया। सुभाष चंद्र बोस एकदम स्पष्ट थे इस बात को लेके कि हमको योजनाएँ बनानी ही पड़ेंगी। ये युवा पीढ़ी के नेता थे उस समय के हिसाब से, और इनको लगता था कि हम मतलब कि हम जो हैं जब तक हम नियोजन नहीं करेंगे देश का आर्थिक विकास नहीं होगा। तो इन्होंने राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया और इन्होंने इसको काम क्या दिया? अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों के समग्र विकास हेतु ठोस कार्यक्रम बनाने का जिम्मा, कि अर्थव्यवस्था के जितने क्षेत्र हैं सबका विकास कैसे हो, इसके लिए मुझे प्लान चाहिए। खाली थ्योरी मत दीजिए मेरे को कि ये करेंगे तो वैसा होगा, नहीं, मेरे को प्लान बना के दीजिए कि कैसे करना है, वो प्लान दिखाइए। ये काम इन्होंने राष्ट्रीय योजना समिति को दिया। इस टाइम पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो आप लोगों को याद रखनी चाहिए वो ये है कि अनेकों प्रांतों में, भारत के अनेकों प्रांतों में कांग्रेस की सरकार होती थी। तो इस समय तक क्या हो गया था, प्रांतों में चुनाव होने लगे थे और उन चुनावों के माध्यम से प्रांतीय सरकारें बनने लगी थी। तो अनेकों प्रांतों में कांग्रेस की सरकार होती थी। समझ रहे हैं आप इस बात को? अनेकों प्रांतों में कांग्रेस की सरकार थी, तो कांग्रेस के पास यह फायदा था कि उसके पास राजनैतिक शक्ति पूरी नहीं लेकिन थोड़ी बहुत तो थी। तो कांग्रेस ये राष्ट्रीय योजना आयोग, जो भी राष्ट्रीय योजना समिति जो भी योजनाएँ बनाती, कांग्रेस कम से कम अपने प्रांतों में तो इसको लागू कर सकती थी, या फिर एक तरह से हम कह सकते हैं आंशिक तौर पर लागू कर सकती थी। तो कांग्रेस के पास यह राजनैतिक शक्ति भी थी और कांग्रेस को खास तौर पे कांग्रेस अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस को और इस समिति के अध्यक्ष जो थे जवाहरलाल नेहरू, उनको यह एकदम स्पष्ट था कि हमको ये एक्सपेरिमेंट, ये जो प्रयोग है, ये अभी करना होगा। ये प्रयोग करने का समय अभी है, ये प्रयोग हम अभी करेंगे, इसको लगा कर देखेंगे, अपना कर देखेंगे तो हमको समझ में आएगा कि ये प्रासंगिक है भी या नहीं है। ठीक है, तो अनेकों प्रांतों में तो कांग्रेस की सरकार थी और इसकी जो बैठकें होती थी योजना समिति की, इसमें जिन प्रांतों में कांग्रेस की सरकार नहीं भी थी उनको भी बुलाया गया कि भाई आप भी आइए, ये एक राष्ट्रीय कार्यक्रम है, ये केवल कांग्रेस का कार्यक्रम नहीं है, राष्ट्रीय कार्यक्रम है, आप सब आइए और सब इसमें भाग लीजिए। इसके अलावा अनेकों उल्लेखनीय लोग जैसे विश्वेश्वरैया, एक बार दोबारा, टाटा, बिड़ला, लाला श्रीराम, ये सारे बड़े-बड़े उद्योगपति होते थे भारत के, इन सबको बुलाया गया। ये बड़े उद्योगपति थे, बड़े विचारक थे, अर्थशास्त्रियों को भी इसमें बुलाया गया, स्कॉलर्स को इसमें बुलाया गया, बहुत सारे लोगों को अलग-अलग क्षेत्र के इसमें बुलाया गया ताकि एक गहन चिंतन किया जा सके कि अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों का समग्र विकास जो है वो कैसे होगा। तो कांग्रेस ने इस कांग्रेस का प्लान सबसे शक्तिशाली क्यों कहा जाएगा? क्योंकि कांग्रेस के पास राजनैतिक शक्ति थी और कांग्रेस के पास प्रतिनिधित्व की भी शक्ति थी कि कांग्रेस ये क्लेम कर सकती थी कि भाई हम भारत की जनता के प्रतिनिधि हैं, और कांग्रेस अगर ये कहती तो लोग उसकी बात सुनते। तो इसीलिए कांग्रेस ने अपनी ये योजना प्रस्तुत की। कांग्रेस की योजना पर आगे एक बार थोड़ा सा और पढ़ते हैं। अब ये जो समिति कांग्रेस ने बनाई, राष्ट्रीय योजना समिति, इसमें 15 सदस्य थे, 29 उप समितियाँ थी और 350 सदस्य थे। तो देखिए लगभग एक संसद जैसी ही बना दी इन्होंने, मतलब इतनी बड़ी समिति बनाई इतने गहन विचारधारा के लिए, हर चीज पर, हर परिप्रेक्ष्य पर विचार करने के लिए, हर भाग पर विचार करने के लिए उप समिति बनी और 29 खंडों में अनुशंसाएँ दी इन्होंने। कुल मिला के 29 खंडों में अपनी रिपोर्ट्स इन्होंने सबमिट की। लेकिन हुआ क्या, 1938, 39, 40 तक जाते जाते तो ये बनी, ठीक है, और उन्नीस सौ उनतालीस में ही द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया। उसके बाद 1942 में क्या हो गया, वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया, द्वितीय विश्व युद्ध। 1942 में, माफ कीजिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन चालू हो गया। तो भारत छोड़ो आंदोलन के बाद अंग्रेजों ने पहला काम क्या किया, जवाहरलाल नेहरू को उठाया और जेल में डाल दिया, ठीक है। अब जवाहरलाल नेहरू जेल में चले गए तो समिति के अध्यक्ष ही जेल में चले गए, तो समिति काम क्या करेगी? तो समिति के न सिर्फ अध्यक्ष बल्कि अनेकों सदस्य जेल चले गए। सुभाष चंद्र बोस की भी राजनीतिक गतिविधियों का प्रारूप बदल गया, तरीका बदल गया। तो इसके कारण अनेकों वर्षों तक ये जो है समिति का कार्य बहुत बाधित रहा, ठीक है। और आखिरकार आजादी के बाद 1949 में इस समिति की आखिरी रिपोर्ट प्रकाशित हुई। अब देखिए इस रिपोर्ट में क्या था क्या नहीं था वो इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ। अक्सर मैंने देखता हूँ बच्चे क्या करते हैं, अच्छा ये रिपोर्ट आई थी, इस रिपोर्ट में क्या लिखा था, इस रिपोर्ट की समरी पढ़ने बैठ जाते हैं, कोई फायदा नहीं है। बहुत पुरानी रिपोर्ट हो गई, उस समय की अर्थव्यवस्था के आधार पे थी, कोई मतलब नहीं उसको पढ़ने का। इंपॉर्टेंट बात जो है, समिति की महत्ता जो है वो रिपोर्ट से ज्यादा प्रक्रिया में थी कि देखिए आर्थिक नियोजन की जो प्रक्रिया है वो इतनी ज्यादा व्यवस्थित हो सकती है, इतनी डिटेल्ड हो सकती है, इतनी विस्तारित हो सकती है और वो इतनी समावेशी हो सकती है कि उसमें 350 सदस्य हों, हर क्षेत्र का प्रतिनिधित्व हो। ये एक कांग्रेस ने ये एक बात स्थापित कर दी, ये एक बात सिद्ध कर दी कि ऐसा भी किया जा सकता है। तो समिति की जो महत्ता है वो उसकी रिपोर्ट में नहीं है, वो उसकी प्रक्रिया में है। इस बात को समझिए। और क्योंकि ये कांग्रेस कर रही थी इस बार, अब तक कौन कर रहा था? या तो विश्वेश्वरैया साहब की रिपोर्ट आई थी, कितने ही लोग जानते थे यार, या फिर फिक्की की रिपोर्ट आई थी, फिर अगेन कितने लोग जानते हैं।
लेकिन अगर कांग्रेस ने यह प्रक्रिया की तो कांग्रेस की प्रक्रिया जनसामान्य तक पहुंची, देश के आम आदमी तक पहुंची कि अच्छा कांग्रेस ऐसा कुछ कर रही है, यह चीज इंपॉर्टेंट है क्या, यह चीज महत्वपूर्ण है क्या। कांग्रेस कर रही थी तो यह बात दुनिया को पता चली, देश को पता चली कि यह एक जरूरी चीज है, और जन सामान्य को विश्वास दिलाया गया कि उनके जीवन स्तर में सुधार का एकमात्र, उनके जीवन स्तर में सुधार का एकमात्र माध्यम क्या है, समन्वित नियोजन, जहां पर सभी लोग साथ में आएं और साथ में आके समन्वय के साथ समन्वित नियोजन करें। यही एक तरीका है आपके जीवन स्तर में सुधार को लाने का। जनता को यह भरोसा दिलाया गया, और यह भरोसा जनता ने इस बार क्यों लिया? क्योंकि इस बार इस काम में कांग्रेस इन्वॉल्व थी, और कांग्रेस उस समय सबसे बड़ी प्रतिनिधि समूह होती थी, सभी लोगों का प्रतिनिधित्व कांग्रेस पार्टी करती थी। ठीक है, यह हुई कांग्रेस योजना। अब कांग्रेस योजना में एक बात को समझते हैं, एनपीसी मतलब नेशनल प्लानिंग कमेटी। एनपीसी ये राष्ट्रीय योजना समिति जो कांग्रेस ने बनाई, उसके गठन के बाद मैंने कहा था ना, देखिए अब तक सब लोग अंग्रेजों को कह रहे थे आप करो आप करो, अंग्रेज कुछ कर नहीं रहे थे, लेकिन कांग्रेस ने कहा तो अंग्रेजों को भी करना पड़ेगा, क्योंकि भाई कांग्रेस तो मतलब समझ रहे ना आप कितनी बड़ी चीज थी। तो अंग्रेज सरकार भी योजना के क्षेत्र में सक्रिय हो गई और उन्होंने ये कुछ समितियां बनाई। ठीक है, इन समितियों के बारे में हम बहुत संक्षिप्त में चर्चा करेंगे। पहली है युद्धोत्तर पुनर्निर्माण समिति, अर्थशास्त्रियों की परामर्शदात्री समिति, योजना एवं विकास विभाग और सलाहकार योजना बोर्ड। तो ये चार समितियां जो हैं ये अंग्रेजों ने बनाई। बहुत ही संक्षेप में इन चारों के बारे में जान लेते हैं। युद्धोत्तर पुनर्निर्माण समिति जून 1941 में गठन हुआ। नाम से स्पष्ट है, युद्धोत्तर यानी कि युद्ध के बाद। उस समय क्या चल रहा था? द्वितीय विश्व युद्ध। अंग्रेजों ने भारत से बिना पूछे बिना जाने भारत को भी युद्ध में झोंक दिया था, और भारत के भी जो संसाधन थे, भारत के भी जो लोग थे, उन पर युद्ध की आंच आ रही थी, युद्ध का प्रभाव पड़ रहा था। तो युद्धोत्तर समिति का काम यह था कि जब युद्ध समाप्त होगा तो हम देश का पुनर्निर्माण कैसे करेंगे, यह आपको बताना है कि युद्ध के प्रभाव के अनुरूप और आर्थिक विकास के लिए योजनाएं बनाइए आप, कि युद्ध का प्रभाव पड़ेगा। देखिए युद्ध का समय सामान्य समय नहीं होता, सामान्य समय के लिए योजनाएं अलग होती हैं, युद्ध के समय के लिए योजनाएं एकदम अलग होती हैं। जैसा कि आपने करंट अफेयर्स में मेरे लेक्चर्स अगर आप देखते हैं तो आपने वहां देखा होगा, मैंने आपको बताया होगा कोविड के बारे में कि जब ऐसी असाधारण घटना होती है, जैसे युद्ध हो गया, कोविड हो गया, तो आपके लिए आर्थिक प्लानिंग जो होती है, आर्थिक नियोजन एकदम बदल जाता है। क्योंकि जब कोविड आया तो सरकार की बस एक प्राथमिकता थी कि कोविड से निपटना है, बस। बाकी हर चीज, औद्योगिक विकास हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मानव संसाधन विकास हो रहा है कि नहीं हो रहा है, सब बाद में होगा।
अभी एक प्राथमिकता है, कोविड से निपटना है, भूखे नहीं मरने चाहिए लोग, बस इतनी सी बात है, और कुछ करना नहीं है। तो ऐसे ही युद्ध में होता है। तो युद्ध के उपरांत आप देश के पुनर्निर्माण के लिए आर्थिक नीतियां कैसे बनाएंगे, यह काम युद्धोत्तर पुनर्निर्माण समिति को दिया गया। 1941 में इसका गठन किया गया। बस इतना ही आपके लिए जानना काफी है, ठीक है। इसके अलावा अगली समिति जो थी वो थी अर्थशास्त्रियों की परामर्शदात्री समिति। तो क्या हुआ भाई कि आपने बहुत सारे अर्थशास्त्रियों को इकट्ठा कर दिया और उनसे कहा कि आप भी सरकार को सुझाव दीजिए कि हम और बढ़िया नीतियां कैसे बनाएं, ठीक है। ऐसा अभी भी होता है, आप अलग-अलग यूनिवर्सिटीज के प्रोफेसर्स को बोलते हो कि भाई आप बताओ और बेहतर समितियां कैसे बनाएं। तो रामास्वामी मुदलियार साहब इसके अध्यक्ष थे, इनसे सलाह देने की अपेक्षा की गई। लेकिन, लेकिन देखिए इस बात को समझिए कि कई बार क्या होता है कि जो आदमी एकेडमिक्स में इन्वॉल्व होता है, जिस आदमी को, अ, अर्थव्यवस्था को पढ़ाना आता है, वो बहुत सफल तरीके से अर्थव्यवस्था को चला नहीं सकता। ऐसा होता है कि नहीं होता? समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे आप? अर्थव्यवस्था को एक थ्योरी की तरह पढ़ना और पढ़ाना एक अलग चीज है, लेकिन वास्तविकता में बाजार में जाके काम करके दिखाना एक अलग चीज है कि नहीं है? समझ रहे हैं कि नहीं? तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है। तो अक्सर ऐसा होता है कि जो प्रोफेसर्स होते हैं, बहुत बड़े-बड़े एकेडमिशियंस होते हैं, वो जो सलाह देते हैं वो बड़े थ्योरी पे आधारित होती है और उसका व्यापारिक महत्व कुछ नहीं होता। तो ये भी जो इनकी भी जो सलाहें आई वो सामान्यतः बिल्कुल ही, अ, मतलब, अ, उसका कोई प्रयोग नहीं था, वो प्रयोगहीन थी, वो एकेडमिक पूर्वाग्रहों से भरी हुई थी कि जो जिस तरह से एक एकेडमिक लोग सोचते हैं, जैसा थ्योरियां दी हुई हैं, ज-, जिस, जिस प्रकार के संकल्पनाएं हैं उनसे वो भरी हुई थी और व्यापारिक महत्व उनका नगण्य था, प्रैक्टिकल नहीं थी। इसको कहते हैं ना कई बार कि अरे ये तो थ्योरी की बात है, प्रैक्टिकल बात नहीं है ये। तो ऐसे ही ये सारी बातें प्रैक्टिकल नहीं थी, इनका व्यापारिक महत्व नहीं था, अ, वास्तविक जो रोजमर्रा की अर्थव्यवस्था है उसमें इनका प्रयोग नहीं किया जा सकता था। इसीलिए ये परामर्शदात्री समिति जो है इसका कुछ खास औचित्य था नहीं, इससे कुछ खास हासिल हुआ नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। योजना एवं विकास विभाग 1944 में इसका गठन हुआ। देश में योजना कार्यों के संगठन और समन्वय की जिम्मेदारी इसको दी गई कि योजना के जो देश भर में काम हो रहे हैं, बड़ा देश था भाई भारत हमेशा से, तो योजना के काम जिस तरह से हो रहे हैं उनका संगठन किस प्रकार से किया जाए और उनमें आपस में समन्वय किस तरह से किया जाए, इसका, इसकी जिम्मेदारी उनको दी गई। इन सभी, इन सभी की जिम्मेदारी योजना एवं विकास विभाग को दी गई। और इसमें सबसे ऊंचे स्तर की जो शक्तियां थी वो इन्वॉल्व थी, वो इससे जुड़ी हुई थी। वायसराय की कार्यकारिणी परिषद के एक सदस्य की अगुवाई में यह बनती थी।
ठीक है, यानी कि जो भारत में उस समय सबसे बड़ी समिति क्या होती थी? वायसरॉय की कार्यकारिणी समिति। उसका एक सदस्य इसका नेता होता था, इसका अध्यक्ष होता था। तो यानी कि इसकी एक तरह से इसकी पहुँच सीधे सीधे वायसराय तक होती थी। ठीक है, तो यह बहुत शक्तिशाली समिति थी। विशेषज्ञों के इसमें 20 पैनल बनाए गए थे, लेकिन 1946 आते आते जब यह स्पष्ट हो गया कि वायसराय की शक्तियाँ भी अब कम होने जा रही हैं, तो इस समिति को बंद कर दिया गया, इस वाले विभाग को बंद कर दिया गया। जब यह स्पष्ट हो गया कि वायसराय के पास भी अब ज्यादा शक्तियाँ रहने वाली है नहीं, यह पूरी प्रक्रिया समाप्त होने जा रही है अंग्रेजों के शासन प्रशासन की, तब इसको भी बंद करने का निर्णय लिया गया। ठीक है, अब चलते हैं आखिरी पर, वो है सलाहकार योजना बोर्ड। अब देखिए सलाहकार योजना बोर्ड की नियुक्ति कब हुई? अक्टूबर 1946 में, यानी कि आजादी के मात्र कुछ महीने पहले, यानी कि यहाँ तक यह स्पष्ट हो गया था कि देश आजाद होगा। अक्टूबर 1946 आते आते यह लगभग सबको पता था कि देश आजाद होने वाला है। ठीक है, तो सभी योजना, यह भारत सरकार ने इसकी नियुक्ति की, सभी योजनाओं की समीक्षा का दायित्व इसको दिया गया कि भाई आप जितनी भी योजनाएँ देश में चल रही हैं उसकी आप समीक्षा कीजिए कि वो ठीक से चल भी रही हैं या नहीं चल रही हैं, यह आपका प्राथमिक दायित्व है। और इसके अलावा यह भी स्पष्ट था कि अब सरकार बदलने वाली है, अब नए तरह का शासन आने वाला है, तो योजनाओं का भावी तंत्र क्या होगा? अभी तो एक तरह का तंत्र चल रहा है, क्या हम इसे ही कंटिन्यू करें या हम इस तंत्र को बदलें? तो भावी तंत्र को लेकर भी आप अपनी अनुशंसाएँ दीजिए, आप अपनी रिकमेंडेशन दीजिए कि भाई अगला तरीका क्या होना चाहिए योजना बनाने का, यह भी आप बताइए। बोर्ड जो है वो एक, इसने, इस बोर्ड ने क्या सलाह दी फिर हमें? इस बोर्ड ने सलाह दी एक अधिकार संपन्न संगठन बनाइए। बोर्ड ने कहा कि आप जो भविष्य का अनु, ये करना चाहते हैं नियोजन, उसके लिए आप एक अधिकार संपन्न संगठन बनाइए जो कि सीधे मंत्रिमंडल के प्रति उत्तरदायी होगा। वो संगठन क्या करेगा? सीधे मंत्रिमंडल को ही रिपोर्ट करेगा और किसी को रिपोर्ट नहीं करेगा। ठीक है, और नियोजन के सभी पहलुओं पर यह संगठन जो आप बनाएँगे ये नजर रखेगा। तो जैसा फिक्की ने कहा था ना, राष्ट्रीय योजना आयोग बनाओ आप बहुत शक्तिशाली, लगभग वही बात इन्होंने कह दी कि फिक्की की मांग से हम सहमत हैं कि हमें उस तरह की एक बॉडी चाहिए, उस तरह की एक संस्था चाहिए स्वतंत्र भारत में जिसके पास यह अकूत शक्ति हो योजनाओं के समावेशन की, योजनाओं की समीक्षा की, योजनाओं के परीक्षण की, और वो भारत के जो मंत्रिमंडल को ही सीधा सीधा रिपोर्ट करे और किसी को वो रिपोर्ट ना करे। ठीक है, चलिए ये था हमारा आज का लेक्चर। आज, आज हमने कांग्रेस का जो प्लान था वो और उसके अलग-अलग भाग यहाँ तक पढ़े। अभी स्वतंत्रता के पहले अभी और भी कुछ प्लान है जिनको हम अगले लेक्चर में जानेंगे, कल जानेंगे। तो उसके बाद हम धीरे-धीरे स्वतंत्र भारत में प्लानिंग कैसे हुई, नियोजन कैसे हुआ, उस पर चर्चा करेंगे। तो यह है आपका आज का प्रश्न, नियोजन को लेकर कांग्रेस की योजना ने भारत में केंद्रीयकृत नियोजन के भविष्य का रास्ता साफ किया? देखिए, इस तरह के प्रश्न आते हैं अक्सर, क्योंकि सबको पता है कि आजादी के पहले के जो प्लान थे वो वैसे के वैसे तो नहीं लगे हुए हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया, भविष्य के नियोजन का रास्ता कैसे साफ किया, इस पर आपको स्पष्ट करना है। यह बात आपको स्पष्ट करनी है कि कांग्रेस प्लान ने किस तरह से भविष्य के नियोजन का रास्ता साफ किया, यह आपको बताना है। यह आपका आज का प्रश्न है। आज की क्लास की प्रेजेंटेशन हर क्लास की तरह आपको atuljain UPSC गाइडेंस नाम के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। ठीक है, तो आप इस चैनल को ज्वाइन करें। इसके अलावा मैं एक बार आपसे दो बातें कहना चाहता हूं क्लास खत्म करने के पहले। एक तो ये कि रोज शाम चार बजे मैं करंट अफेयर्स के जो संपादकीय आते हैं उन संपादकियों का एनालिसिस करता हूं, उन संपादकियों की विवेचना करता हूं। द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस की लाइव होती है वो क्लास, तो उस क्लास से आप जरूर जुड़ें, बहुत फायदेमंद वो क्लास है। और दूसरा ये कि अगर आपको ये लेक्चर सीरीज पसंद आ रही है और आपको लगता है कि इससे आपको लाभ पहुंच रहा है, तो आप अपने मित्रों को, अपने भाई बहनों को या कोई भी व्यक्ति ऐसा जो अर्थशास्त्र को एक विषय के तौर पर समझना चाहता हो, उसको इन लेक्चर्स के बारे में बताएं ताकि ये लेक्चर ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। आज मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। मैं आपसे एक बार फिर कल मिलूंगा।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.